मैं हूं ऋषभ और इस अगले छह मिनट के वीडियो में मैं आपको Power BI की ट्रिक बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप सभी के एक सवाल का आंसर करना चाहूंगा। बहुत लोग कहते हैं ऋषभ हम एक्सेल सीख रहे हैं, हमें एक्सेल ही पूरी अच्छी तरह से नहीं आता, हम Power BI क्यों सीखें? वेल, अगर आप कहीं खाने जाते हैं तो आपकी फेवरेट रोटी सब्जी के साथ साथ आप गुलाब जामुन भी खाते हैं, राइट? तो दोनों ही क्यों ना खाएं? तो आइए देखते हैं कि अगले छह मिनट में मैं किस तरह एक सिंपल तरीके से एक बहुत ही उम्दा Power BI रिपोर्ट बनाता हूं। और Power BI absolutely free है, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। आइए देखते हैं। तो आप में से बहुत जन हैं जो Power BI डेस्कटॉप के लर्निंग जर्नी में ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं अपनी जर्नी। तो मैं आपको दिखाता हूं एक छोटा सा डैशबोर्ड। टेक्निकली ये डैशबोर्ड नहीं है, ये एक रिपोर्ट है, बट देखते हैं कि जब मैं साल चूज कर रहा हूं या फिर कंट्री का नाम चूज कर रहा हूं तो मुझे कैलेंडर मैप के जरिए यह पता चल रहा है कि मेरे ट्रांजैक्शंस उस देश में उस साल में सबसे ज्यादा कहां हुए हैं। तो एक छोटा सा रिपोर्ट है लेकिन काफी इंसाइटफुल है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं ये कैसे बनाया गया है तो ऑब्वियसली Power BI desktop आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से फ्री है। ऑल्दो ये शायद आपको साइन इन करना पड़ सकता है through a business email ID, but वो सेकंड स्टेप है। पहले देखते हैं कि ये बनाया कैसे जाता है। तो सबसे पहले एक ब्लैंक कैनवस में जाता हूं, होम टैब, गेट डेटा और एक्सेल वर्कबुक के जरिए मैं एक फाइल को एक्सेस करता हूं जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दिया है फॉर योर प्रैक्टिस। इसे ओपन करता हूं। तो जब मैं ओपन करता हूं ये मुझे पूछ रहा है कि शीट वन का डेटा क्या आप लेना चाहोगे। यस, मैंने टिक मार्क कर दिया। अब ये कह रहा है कि मेरे पास करीब 5000 लाइन का डेटा है जो कि सेल्स ट्रांजैक्शंस है। मैंने अलग-अलग देशों में अपने कंपनी के प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट किया है और क्या प्रोडक्ट्स हैं वो सारे के सारे इंफॉर्मेशन यहां पर मौजूद हैं। तो मैं जाता हूं लोड में और लोड बटन दबाने के बाद वो 5000 लाइन का डेटा यहां मौजूद हो जाएगा। देखिए शीट वन वो है जहां पर मैंने सैंपल बनाया था और शीट टू वो है जो मैंने अभी डेमो के जरिए आपको दिखाया कि डेटा कैसे लोड करना है। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो के लिए मैं इस सेकंड शीट को कर देता हूं डिलीट। ये सिर्फ एक छोटा सा डेमो था how to get the data. अब सबसे पहली बात, आप जब साइंड इन होंगे Power BI के अंदर तो ये ट्रिपल डॉट के साइन में एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम है गेट मोर विजुअल्स। अब ये एक तरह का ऐप स्टोर समझ सकते हैं, जिस तरह आप नए फोन खरीदने के बाद नए नए ऐप डाउनलोड करते हैं उसी तरह यहाँ पे बहुत सारे चार्ट्स हैं और यहाँ पर ब्लू टिक मार्क ये दर्शा रहा है कि ये Power BI सर्टिफाइड है। तो जब मैं यहाँ टाइप करता हूं कैलेंडर या सिर्फ पहले चार शब्द कैलेंडर शब्द का, तो यहां मुझे एक मिलता है calendar by Tallan, Power BI certified. ज्यादा अच्छा डॉक्यूमेंटेशन नहीं है कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है, लेकिन चीज बहुत बढ़िया है। ये शायद आपने जीरोधा अकाउंट में भी देखा होगा, जब आप प्रॉफिट लॉस करते हैं तो ये हीट मैप जैसा आपको रिपोर्ट देखने को मिलता है। तो जब मैं करता हूं ऐड, तो एक छोटा सा विजुअलाइजेशन आपको यहाँ देखने को मिलेगा जो कि इन सारे डिफॉल्ट विजुअल्स के नीचे बैठा है। तो मैं इसे क्लिक कर देता हूं। नाउ इसके अंदर एक दो ट्रिक्स हैं जो इतने अच्छे से डॉक्यूमेंटेड नहीं है जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले मैं जाता हूं सेल्स डेट की तरफ। ओके, अब सेल्स डेट को मैं सही फील्ड में रख देता हूं। इसके अलावा मैं ग्रॉस सेल्स को भी वैल्यूज फील्ड में रख देता हूं, लेकिन ये सफिशिएंट नहीं है। यहां एक छोटी सी सेटिंग है जो सेल्स डेट के छोटे से वी शेप्ड आइकन में आपको दिखेगी। इसका नाम है please use sales date not date hierarchy. इसे मुझे ऑन करना है और मुझे ये हीट मैप नजर आता दिखेगा। ऑब्वियसली इसे मैं थोड़ा सा और अप्रोप्रिएट ढंग से मेरे रिपोर्ट में सजाऊंगा, तो उसके लिए मैं क्या करता हूं, एक स्लाइसर बना देता हूं और स्लाइसर में मैं डाल देता हूं ईयर, ठीक है, ईयर। और ईयर में डालने के बाद मैं इसे बना देता हूं टॉप राइट कॉर्नर से लिस्ट, और लिस्ट के बाद मैं जाता हूं इसके फॉर्मेट में कर देता हूं एक्टिवेट बॉर्डर्स और एक्टिवेट कर देता हूं शैडोज, ठीक है। अब इस सर्च बॉक्स में लिख देता हूं साइज। इसका मतलब है कि जो टेक्स्ट साइज है काफी छोटा है, इसे मैं कर देता हूं 16, काफी डिसेंट है। इसके अलावा मैं चाहूंगा कि ऑप्शन दो या उससे अधिक ना चूज करें, तो सिलेक्शन कंट्रोल्स के अंदर ही सिंगल सिलेक्ट का ऑप्शन है और ये आपके ऑप्शन को चेक बॉक्स से रेडियो बटन में बदल देता है, ठीक है। और ये सेम ऑप्शन जो कैलेंडर का आपने काम किया, अब मैं कैलेंडर के फॉर्मेट में जाता हूं, कैलेंडर कॉन्फ़िगरेशन में जाता हूं और कॉलम सिक्स कर देता हूं ताकि ये संक्षिप्त रूप में आपको छह मंथ का डेटा एक रो में दिखा सके। इस पर भी मैं शैडो और बॉर्डर एक्टिवेट कर देता हूं, ठीक है। तो काफी हद तक हम पास आ चुके हैं हमारे रिपोर्ट की तरफ, ठीक है, लेकिन खत्म नहीं हुई ये बात, मुझे कुछ ऐसा बनाना है, ठीक है। तो अब ये बनाने के लिए मैं ग्रॉस सेल्स की जितने भी कैलेंडर मैप का जो डेटा है नीचे रख देता हूं। आ, ये ईयर का जो स्लाइसर है ये मैं थोड़ा ऊपर रख देता हूं, ठीक है। अब मैं और one two three four fourth chart यानी कि क्लस्टर्ड कॉलम चार्ट बना देता हूं जिसमें मुझे रीजन्स के सेल्स देखने हैं, यानी कि यूएस में कितना सेल्स हुआ आ, या फिर जर्मनी में कितना सेल्स हुआ। तो यहां पर मैं रख देता हूं रीजन, रीजन को ड्रैग एंड ड्रॉप और इसके अंदर मैं रख देता हूं ग्रॉस सेल्स। ऑलराइट, नाउ इस पर भी मैं लगा देता हूं बॉर्डर्स एंड शैडो। तो जिस भी विजुअल को आप चूज करेंगे उसके फॉर्मेटिंग में आप जाके चेंज कर सकते हैं बॉर्डर्स एंड शैडो। और चाहूं तो मैं डेटा लेबल एक्टिवेट कर सकता हूं, डेटा लेबल को कह सकता हूं कि देखिए मुझे एक वैल्यू ऑफ डेसिमल्स ही चाहिए। बहुत ही अच्छी बात है। अब इस व्हाइट एरिया पे क्लिक करके इस पेज के फॉर्मेट में जाके पेज बैकग्राउंड को कह देता हूं कि आप मुझे ना थोड़ा लाइट ग्रे का बैकग्राउंड दीजिए और ट्रांसपेरेंसी थोड़ा सा ही रखिएगा 20 टू 30%। तो आप देख रहे हैं कि इतना सा छोटा सा रिपोर्ट, लेकिन जब भी मैं 2020 में चूज करके यूएस में जाता हूं तो ये सिर्फ मुझे यूएस का ट्रांजैक्शन वॉल्यूम दिखा रहा है। इसके अलावा थोड़ा और अगर आपको सुंदर करना है तो आप क्या कर सकते हैं, आप जा सकते हैं इंसर्ट में, टेक्स्ट बॉक्स में। इस टेक्स्ट बॉक्स में आप लिख सकते हैं कि ये मेरी रिपोर्ट है, रिपोर्ट का नाम ऑफ कोर्स आप दे सकते हैं। इस फॉन्ट को आप कर सकते हैं लेट्स से मान लीजिए 44 या 42 या जैसा भी आप समझें, ठीक। और इसको थोड़ा सा हम स्ट्रेच करके इसको बॉर्डर से हम पकड़ के ऊपर रख देते हैं ताकि इसको अप्रोप्रिएटली प्लेस कर सके। और चाहें अगर आप तो थोड़ा सा बॉर्डर और शेडो, जो कि मेरा फेवरेट सेटिंग है, वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो देखा क्विकली ये एक छोटा सा रिपोर्ट तैयार हो गया और इसको बनाने में कितना मिनट लगा, हार्डली 5 से 6 मिनट गया। तो पावर ये बहुत पावरफुल है, ऐसे छोटे-छोटे वीडियोस मैं लाता रहूंगा। मुझे अपने कमेंट्स और फीडबैक के जरिए जरूर बताइए कि कैसा लगा आपको ये, और कुछ सवाल अगर हैं तो भी आप लिख सकते हैं। अगर आपको लगा ये आपके दोस्तों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है तो of course you can also share, and मिलता हूं आपको अगले वीडियो में।